ये सब जितना मैंने अभी सिखाया था आपके लिए एडवांस होगा, लेकिन मैंने अभी सिर्फ बेसिक ही करा है। 13, 14 सारी देखो। ट्रेंड पकड़ना सीखना है तो पहले ट्रेंड समझो कि होता क्या है। ट्रेंड पकड़ना सीख गए तो इंट्राडे में काम करोगे। आज मैं वही सिखाने वाला हूँ। हेलो गाइस, मैं हूं harsh bhagat एंड आज मैं आ गया हूं 99 डेज चैलेंज की एक नई वीडियो के साथ। तो आज जो डिस्कस करने वाले हैं वो इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है intraday 4 hours 1 day time frame के अंदर मैंने लास्ट वीडियो के अंदर सिखाया था कि हमें ट्रेंड कैसे पकड़ना है। ट्रेंड पकड़ना नहीं आएगा तो इंट्राडे के अंदर काम नहीं कर सकते। तो पहले जाकर प्रीवियस वीडियोस देखो, मैं ऊपर आई बटन के अंदर लिंक लगा दूंगा, ठीक है। और नहीं भी पता, नहीं भी लिंक समझ आ रहा तो कोई दिक्कत नहीं है, प्लेलिस्ट में जाओ, सारी वीडियोस 1 से लेकर अभी तक जितनी बनी है 13, 14 सारी देखो। ट्रेंड पकड़ना सीखना है तो पहले ट्रेंड समझो कि होता क्या है। ट्रेंड पकड़ना सीख गए तो इंट्राडे में काम करोगे। आज मैं वही सिखाने वाला हूँ कि जो मैंने प्रीवियस वीडियोस के अंदर सिखाया है ना, वो सारी चीज़ें आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि उसको इंट्राडे के अंदर कैसे यूज़ कर कर डेली पैसा बना सकते हैं, ठीक है। आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली, लास्ट तक देखना क्योंकि लास्ट के अंदर लाइव दिखाऊंगा कि ये यूज़ कैसे करते हैं चार्ट्स के ऊपर। तो सबसे पहले मैंने जो सिखाया था, मैंने सिखाया था कि हमें एच पॉइंट देखना है। मार्केट ऊपर जा रही है, मार्केट ऊपर जा रही है, यहाँ पर या तो हमारा H1 candlestick pattern बनेगा, ठीक है, या फिर हमारा बनेगा H2 candlestick pattern, ठीक है। मार्केट यहाँ पर जा रही है, सबसे पहले H1 के H2 देखना है, यहाँ से फॉल देखना है हमें कितना, 8 से 10%, और nifty के अंदर 3 से 5%, 5% से ऊपर हो सकता है, 10% से 8% से 10% से ऊपर होना चाहिए, 8% से नीचे नहीं होना चाहिए, यहाँ पर 3% से नीचे नहीं होना चाहिए। सेकंड, तीसरा यहाँ पर जो एंगल होना चाहिए, ये एंगल जो होने वाला चाहिए हमारा 22 से 25 डिग्री का होना चाहिए। अगर ये तीनों चीज़ें हैं तो हमारा ये हो जाता है एच पॉइंट। यानी कि यहाँ पर जैसे मान लो अगर ये H1 candle है, यहाँ पर मार्क कर लो हाई और बॉटम, मार्केट यहाँ पर आएगी और यहाँ पर हमें सेल का सोचना है। इतना समझ आया? लास्ट वीडियो के अंदर मैंने यही समझाया है, ठीक है। इन शॉर्ट मैंने हर एक चीज़ अभी आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करी है। अब हमें इंट्राडे के अंदर इसको कैसे यूज़ करना है, अब देखो हमें सबसे पहले फाइंड आउट करना है एच पॉइंट। तो मान लो मार्केट ऊपर जा रही है, मार्केट ऊपर जा रही है तो हमें क्या फाइंड आउट करना है, एच पॉइंट। यहाँ पर हमें एच पॉइंट फाइंड आउट करना है। क्या होता है अभी मैंने समझाया था और प्रीवियस वीडियोस के अंदर देख कर आओ, समझ आएगा हर एक चीज़, ठीक है। इसके बिना आप मार्केट के अंदर पैसा बना ही नहीं सकते यार, ठीक है, क्योंकि बिना ट्रेंड जाने आप इंट्राडे के अंदर प्ले नहीं कर सकते। जो लोग बोलते हैं ना कि सिर्फ 5 मिनट के अंदर एनालिसिस कर लो, भाई गलत है, <clears throat> ठीक है। 5 मिनट के अंदर एनालिसिस अगर आप कभी इंट्राडे के अंदर पैसा नहीं कमा पाओगे। ये स्टॉक्स के लिए भी है और banknifty के लिए भी है। पहले बड़े टाइम फ्रेम के अंदर ट्रेंड समझो, बड़ा टाइम फ्रेम इसलिए मैंने समझाया स्टार्टिंग में। सबसे पहले बेसिक मैंने बड़े टाइम फ्रेम को रखी है। लोग क्या करते हैं, छोटे टाइम फ्रेम से स्टार्ट करते हैं। लोग बोलते हैं 1 मिनट में देख लो, 3 मिनट में देख लो। नहीं भाई, पहले बड़ा टाइम फ्रेम देखो। बड़ा टाइम फ्रेम क्या बोल रहा है, बड़ा टाइम फ्रेम अगर तुम्हें बता रहा है सेल का है, फिर हमें देखना है इंट्राडे के अंदर कि हमें सेल कहाँ करना है, किस पोजीशन पे करना है, आज मैं बताऊंगा। ये समझ लिया ना, मार्केट के अंदर पैसा बनाना सीख जाओगे, इतना समझ जाओ, ठीक है। मार्केट ऊपर गई, यहाँ पर हमें H1 candlestick pattern का रेंज मार्क कर ली, मार्केट नीचे आई, मार्केट वापस ऊपर गई, यहाँ पर आई और यहाँ पर हमें दिख गया H2 या फिर H1 candlestick pattern, cell कर दो।
ठीक है, सेल कर दिया। अब वापस मार्केट, अब ये हो गया पहला स्टेप। अगर मान लो मार्केट यहाँ से ऊपर गई और यहाँ से यहाँ चली गई, और यहाँ पर भी आपको एक ही चीज़ देखनी है, H1 या फिर H2 candlestick pattern, और ये हमें देखना है 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर। 5 मिनट के टाइम फ्रेम में देखना है। अगर आपको यहाँ पर ये हमने दो लाइन मार्क करी है ना, टॉप और हाई और लो, ठीक है, या तो हाई पर मिलेगा आपको ये या फिर लो पे मिलेगा। हल्का सा ऊपर नीचे हो सकता है, ऐसा मत बोलना बिल पिन पॉइंट रिजेक्शन आएगी, कभी कभी पिन पॉइंट रिजेक्शन नहीं भी आती, लेकिन हमें यहाँ पर आसपास कहीं मिल जाता है H1 या फिर H2 candlestick pattern. तो अगर आपको ऐसा कुछ दिख जाता है तो वहाँ पे ठोक दो, और कितना कितना ठोकना है वो हम लाइव एग्जाम्पल के अंदर मैं डिस्कस करूंगा। तो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो मैं लाइव एग्जांपल में दिखाऊंगा कितना रखना है, और स्टॉप लॉस क्या रखना है, स्टॉप लॉस क्या रखना है वो भी मैं आपको लाइव एग्जांपल में ही दिखाऊंगा जब मैं आपको चार्ट पे लेकर जाऊंगा। यहाँ समझाऊंगा, समझ नहीं आएगा, कंफ्यूज हो जाओगे फालतू में। तो I think अब आपको समझ आ गया होगा कि जो मैं 4 our 1 day के अंदर जो लोग बोलते थे सर इंट्राडे के अंदर काम करना है तो 4 घंटे और एक दिन का टाइम फ्रेम चेक कर कर कैसे ट्रेड करें, है ना, इसके अंदर तो हम समझ ही नहीं पाएंगे कब क्या मूवमेंट आने वाली है। तो अब समझ आ गया होगा कि कैसे क्या करना है। तो अपना होमवर्क ध्यान से रखना, ध्यान याद रखना, तो अपना होमवर्क ध्यान से करके आना जो मैं अपने लाइव एग्जाम्पल में बताने वाला हूँ। और वो होमवर्क करना बहुत इंपॉर्टेंट है आज की वीडियो के अंदर। आज की वीडियो के बाद आपको होमवर्क करना इंपॉर्टेंट है, जस्ट because आज जितना अभी तक सिखाया था हर एक चीज़ का निचोड़ है आज की वीडियो। आज जो इंट्राडे के अंदर आप सीख गए ना करना, तो ये आपका स्टॉक्स के अंदर भी हेल्प करने वाला है और आपका banknifty nifty के अंदर भी हेल्प करने वाला है। और एक और चीज़ बता देता हूँ भाई, ये जो चीज़ है ना, ये तो आपका बेसिक है अभी, ये सब जितना मैंने अभी सिखाया था आपके लिए एडवांस होगा, लेकिन मैंने अभी सिर्फ बेसिक ही करा है। तो अगर आपको बेसिक इतना तगड़ा लग रहा है ना, तो सोचो आगे क्या आने वाला है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट करना, अभी कमेंट करो और जाकर इस वीडियो को शेयर करो, तो क्योंकि ऐसी नॉलेज कोई और दे नहीं रहा मार्केट के अंदर, है ना। अगर मैं दे रहा हूँ तो इसको सपोर्ट करो। और चलते हैं फिर चार्ट्स के ऊपर और लाइव एग्जाम्पल की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइस आज का जो एग्जाम्पल है हम स्टार्ट करेंगे nifty से, ठीक है। nifty के अंदर ज़्यादा डाउट्स आते हैं ना, स्टॉक्स के अंदर आप समझ जाओगे आराम से अगर nifty आप समझ गए, है ना। तो सबसे पहले मैं nifty के अंदर समझाता हूँ आपको ये सेम चीज़ कि आप 4 hour 1 day time frame जो बंदे बोलते थे, अब आपको लाइव दिखाता हूँ कि उसको इंट्राडे के अंदर कैसे हम यूज़ करते हैं, ठीक है। सबसे पहले मैंने देखो क्या करा है, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी मार्क कर कर रखा है ताकि हमारा टाइम वेस्ट ना हो। स्टिल मैं इसको हटाकर आपको एक बार दिखा देता हूँ। अगर देखोगे तो ये हमारा H2 candlestick pattern है। यहाँ से जो एंगल है हमारा, एंगल हमारा कौन सा है, 22-25 डिग्री। चेक कर ले एक बार, चलो देख लेते हैं। यहाँ से जो हमारा एंगल है वो हमारा हो गया 22-25 राइट एंगल। और जो लोग बोल रहे थे ना कि हमारा ये करने से एंगल चेंज हो रहा है, एंगल थोड़ी ना चेंज हो रहा है यार, एंगल तो देखो सेम ही है, एंगल तो सेम ही है, वो बॉक्स छोटा बड़ा हो रहा है ना। आपको पोजीशन सही रखनी है बस, आपने सही जगह पे अगर ज्ञान बॉक्स लगाया है तो पोजीशन आपको ठीक रखनी है, एंगल सेम ही रहेगा। देखो एंगल सेम ही है, ये जो लाइन है वो तो सेम ही है ना, ये लाइन सेम है, ठीक है। अब आपका एंगल यहाँ पर 22-25 डिग्री हो गया सेट। अब इसके बाद क्या करना है, इसके बाद हमें चेक करना है जो फॉल है वो कितने परसेंट का है। Let's see, जो हमारा फॉल है वो फॉल भी ऑलमोस्ट अराउंड 4% है, यानी कि 3% से ऊपर है, यानी 3% से 5% होगा तो हमारा वो एच पॉइंट माना जाएगा, ठीक है।
अब हम क्या करेंगे, हमारी S2 candlestick pattern को हम यहाँ पर मार्क कर लेंगे एक बार। ये ऊपर वाला लेवल हो गया, ये हो गया नीचे वाला लेवल। अब हमें क्या करना है, अगर मार्केट वापस इस लेवल में आएगी तो हमें सेल करने का सोचना है, ठीक है। अब एक बार इसको क्या करते हैं, हम इसको एक यहाँ पर मार्क कर लेते हैं और एक यहाँ पर मार्क कर लेते हैं हम। देखो यहाँ पर आई मार्केट एक बार और यहाँ से मार्केट ने रिवर्सल दिया, लेकिन आपको लग रहा हो यार सर हम कैसे करेंगे, यहाँ पर हमें यहाँ सेल करना है, वहाँ सेल करना है, यहाँ पर सेल करना है ना। जैसे कि मैंने बताया मार्केट यहाँ पर आएगी, हमें इसके बीच में कुछ नहीं करना, या तो हमें ऊपर वाले लेवल पे, ऊपर वाली लाइन जो हमने मार्क करी है यहाँ पे S2 candle में, ऊपर वाली लाइन पे सेल करना है, या फिर हमें इसके नीचे वाली लाइन पे जब मार्केट यहाँ पर H1 H2 candlestick बनाएगी तब हमें सेल करने का सोचना है, इसके बीच में कुछ करने का नहीं सोचना है। चलो देखते हैं इसको 5 मिनट टाइम फ्रेम के अंदर कि क्या जो मैंने बोला वैसा हुआ या फिर नहीं, ठीक है। देखो अब जो मार्केट है, मार्केट आई यहाँ पर ऊपर, ठीक है, यहाँ पर बीच में मैंने कुछ नहीं करना, जो टॉप वाला लेवल है उसके आसपास हमें देखना है यहाँ पर सेल करने का। तो क्या यहाँ पर S2 candlestick pattern दिख रहा है आपको? S2 candlestick pattern ये रहा, यहाँ पर S2 candlestick pattern दिखा, ये हमारा स्टॉप लॉस ऊपर वाला लेवल है वो हमारा स्टॉप लॉस है, यहाँ पर हमने सेल कर दिया और हमें होल्ड करना है टिल हमें एटलीस्ट यहाँ तक तो सेल करना ही है, है ना। यहाँ तक वेट करा, हमें कितने पॉइंट्स मिले, let's see, पूरे दिन का फॉल ही कैप्चर कर लिया, 150 पॉइंट्स, 140 पॉइंट्स इन nifty, यानी कि आपका आराम से दिन का कितना हो गया, अगर इसमें 140 पॉइंट्स के अंदर 70-80 पॉइंट भी मिलते हैं, 70-80 पॉइंट के अंदर कितना हो गया हमारा, 80 पॉइंट्स अगर माने तो 4000 रुपये हमारा दिन का बन गया आराम से। और हमारा स्टॉप लॉस कितना था यहाँ पर देख लेते हैं, फिर हम देखते हैं रिस्क टू रिवॉर्ड कितना हो गया हमारा। देखो स्टॉप लॉस है मात्र 5-10 पॉइंट का स्टॉप लॉस है, यानी कि 5 पॉइंट मान लो तो 250 रुपये के स्टॉप लॉस पर 4000 अगर हमारा बन रहा है दिन का, तो इससे बढ़िया कोई चीज़ हो सकती है या नहीं। तो हमारा स्टॉप लॉस अगर हमारा इतना है तो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो कितना हो गया देखते हैं, यानी कि हमारा रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो हो गया है ऑलमोस्ट, तो हमारा ये हुआ, तो हमारा रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो हो गया 1:6 का। 1:6 मतलब अगर आपका 10 रुपये का लॉस हो रहा है तो 10 रुपये के लॉस पर आप 60 रुपये कमाने वाले हो, 100 रुपये के लॉस पर 600 आने वाले हैं। तो अगर ऐसे रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो के साथ आप काम करते हो तो आप कभी भी लॉस मेकिंग ट्रेडर नहीं बनोगे, ठीक है। तो अब आपका, तो इसके बाद देखते हैं मार्केट कब आई, उसके बाद वापस यहाँ पर इसी जोन के अंदर देखो जरा, अब देखो यहाँ पर मार्केट वापस आई, यहाँ पर दिख रहा है आपको कौन सी कैंडलस्टिक पैटर्न है, H3 candlestick pattern, ठीक है। H3 candlestick pattern है, यहाँ पर हमें देखना है H1 H2 बनी है या नहीं। H3 candlestick pattern से हमें क्या पता चला कि ट्रेंड वीक हो चुका है। यहाँ पर हमें रिवर्सल, H3 candlestick का पैटर्न मतलब ये नहीं है कि बाय कर ली सेल कर लिया, ठीक है, वो H1 H2 से करना है। लेकिन H3 candlestick हमें बताती है कि यहाँ पर ट्रेंड जो है वो रिवर्स, ट्रेंड जो है वो वीक हो चुका है। अब यहाँ पर ट्रेंड वीक हो गया, हमें पता चल गया।
अब हमें फाइंड करना है H1 या फिर H2। H1 मिली, अब H1 अगर हमें मिल गया है यहाँ पर तो हमें कर देना है सेल इसके नीचे। अब यहाँ पर अगर हमने सेल कर दिया तो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो हमारा एटलीस्ट 1:34 निकालना है हमें, ठीक है। या तो हमारा लेवल पे आप एग्जिट कर लो, जो यहाँ पर थोड़ा सेफ प्ले करना चाहते हैं तो हमारा 1:2 I think risk to reward ratio होगा, ठीक है। एक बार चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो हमारा रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो हो गया 1:1.6 है ना, 1:2 एटलीस्ट हम मानकर चलते हैं, मिनिमम हमें 1:2 तो लेना ही है, ठीक है। तो 1:2 हमें रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो लेना है, यानी कि अगर हमारा 10 रुपये का रिस्क है तो 20 रुपये तो एटलीस्ट प्रॉफिट के लिए हमें काम करना ही है, करना है, उसके पहले नहीं निकलना। तो यहाँ पर या तो हम यहाँ पर ये ऐसे निकल जाएंगे, या फिर हमें क्या करना है, एग्जिट करने के लिए मैंने क्या बताया था, H3 candlestick pattern ढूंढना है। तो क्या यहाँ पर आपको H3 candlestick pattern मिली, यहाँ पर आपको H3 candlestick pattern मिला और यहाँ पर आपने कर दिया एग्जिट, यहाँ तो आप यहाँ पर एग्जिट कर दो, ठीक है। तो यहाँ पर हमें प्रॉपर मिल गया 1:2.35 का रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो। तो I hope आज की वीडियो से आपको समझ आ गया होगा कि आपको 4 hour 1 day time frame को यूज़ कर कर ट्रेंड समझ आता है, एक ट्रेंड मार्केट में कहाँ ऑपरेटर बैठा है। अगर आपको पता चल गया कि स्ट्रॉन्ग डिमांड सप्लाई जोन क्या है, उसके अंदर सेलिंग आएगी पक्का आएगी, उसके अंदर आपको कैसे प्ले करना है आज मैंने सिखा दिया। देखो nifty banknifty के अंदर मैंने आपको दिखा दिया, अब आपको स्टॉक्स के अंदर फाइंड करके दिखाना है मेरे को। तो आज का जो होमवर्क है आपका यही है कि आपको वन डे टाइम फ्रेम के अंदर पहले ट्रेंड चेक करना है। ट्रेंड चेक कर लिया, पता चल गया कि यहाँ पर सेलिंग आएगी, अब वहाँ सेल कैसे करना है आज जैसे मैंने सिखाया वैसे, ठीक है। आप समझ गए। होमवर्क सेंड करना मुझे, आपको देखना है कि वन डे टाइम फ्रेम के अंदर कहाँ पहले से सेलिंग आने वाली है या फिर आई थी, और उसके बाद 5 मिनट के अंदर क्या हुआ, ये मुझे सेंड करना है। सिर्फ 2 चार्ट आने चाहिए मेरे पास, एक वन डे टाइम फ्रेम वाला और एक 5 मिनट चार्ट वाला, ठीक है। कि वन डे के अंदर जो जोन बनाया था हमने 5 मिनट के अंदर क्या वहाँ पे H1 H2 H3 candlestick बनी मिली और उसके बाद वहाँ पे सेलिंग या फिर बाइंग I या फिर नहीं। सिर्फ दो चार्ट आने चाहिए मेरे पास, वन डे और 5 मिनट। बहुत सारे नहीं भेजने, ठीक है। इतने सारे भेजोगे मैं चेक ही नहीं कर पाता यार, है ना। तो सिर्फ 2 चार्ट्स भेजना, ओके, सिर्फ 2 चार्ट भेजना मेरे को, इतने सारे चार्ट आते हैं मैं चेक ही नहीं कर पाता यार, ठीक है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you so much guys.